हेलो एवरीवन, ये The Study Guru और मैं हूं अनिल कुमार। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो यूपीएससी का ENFORCEMENT OFFICER का एग्ज़ाम होता है, ACCOUNT OFFICER का एग्ज़ाम होता है, उसका नोटिफिकेशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। आ, आपको जैसे याद हो तो 2020 में एक हमने वीडियो बनाया था जिसमें एग्ज़ाम होने के बाद मैंने बताया था कि 1200 पोस्ट कुछ और हैं जो ईपीएफओ ने आ, अपने नोटिस में डाला हुआ है, जो ईपीएफओ की वेबसाइट पे आप देख भी सकते हो और उधर नहीं देख सकते तो मैं आपको लिंक दे देता हूँ, आप यहाँ भी देख सकते हो। उन्होंने एक नोटिस डाला था कि भाई ये 1200 पोस्ट कुछ हमारे पास खाली पड़ी है, तो इनको वो हम दो उसमें भरेंगे, दो मतलब पार्ट में भरेंगे एक एक करके। तो आप दो पार्ट में भरेंगे, उसमें क्या हुआ, एक तो 2023 में उनकी वैकेंसी आ गई, 2023 में वैकेंसी आ गई, उसमें उन, उन्होंने जो 2023 में जो आपकी वैकेंसी आई उसमें वैकेंसी आई आपकी 418, ठीक है जी। उसका नोटिफिकेशन कब आया, ये चीज़ें मैं आपको जो बता रहा हूँ उसका आप एक बार नोट करके चलना। उसकी वैकेंसी आई 418, नोटिफिकेशन आया फरवरी में, शॉर्ट नोटिस। फिर उसके बाद जो फॉर्म भरने, जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुई फॉर्म भरने की, वो हुई 25 फर-, फरवरी से, और जो लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की वो थी 17 मार्च। उसके बाद उसके एडमिट कार्ड आए, एडमिट कार्ड आए उसके 14 जून को। फिर उसका एग्ज़ाम डेट थी वो थी आपकी दो सेकंड जुलाई को। उसके बाद इसमें टेस्ट और एंट्री बेसिस पे आपका एडमिशन होगा, सिलेक्शन होगा। अब इससे जो नेक्स्ट जो एडवर्टीजमेंट है उसके बारे में हमें क्या पता चलता है। देखो अभी क्या हुआ है, मैंने बताया आपको लास्ट ईयर फरवरी में आपको 418 के 418 पोस्ट के लिए ACCOUNT OFFICER और ENFORCEMENT OFFICER के सिलेक्शन के लिए बात चली। फिर अभी इस साल अगर हम बात करें तो 7 मार्च को इन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है। 7 मार्च को क्या नोटिफिकेशन निकाला है, 7 मार्च को इन्होंने नोटिफिकेशन निकाला है जी, आ, हम रिक्रूटमेंट कर रहे हैं 323 वैकेंसीज के लिए। किसके लिए? पर्सनल असिस्टेंट के लिए। अब आप सोचोगे कि पर्सनल असिस्टेंट का ACCOUNT OFFICER और ENFORCEMENT OFFICER से क्या लेना लिंक है, इसका इससे डायरेक्ट लिंक है। जैसे एक रिक्रूटमेंट पूरी होगी वैसे ही वो दूसरी रिक्रूटमेंट निकालेंगे। अब वो back to back ACCOUNT OFFICER की भी वैकेंसी निकाल सकते थे, तो क्यों नहीं निकाली? तब तक ये जो बच्चे जाएंगे इनकी ट्रेनिंग वगैरह और ये सारी इनकी सीट अलॉटमेंट वगैरह हो जाएगी। उसके बाद उस हिसाब से फर्दर मान लो और रिटायरमेंट होती हैं तो फिर उस हिसाब से कितनी वैकेंसी और निकालनी है, फिर उसमें उनमें अप्रूवल लेनी है, ये सारी चीज़ें करके आप उनकी वैकेंसी निकालेंगे। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, और इसकी भी वीडियो मैंने बना रखा है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब हम बात कर रहे थे इस वीडियो में कि भाई ACCOUNT OFFICER और ENFORCEMENT OFFICER की वैकेंसी कब आएंगी और कैसे आएंगी, ठीक है जी। अब इसका जो, ये जो पर्सनल असिस्टेंट का जो एग्ज़ाम होगा, इसके बाद इसका, इसकी जो शॉर्ट हैंड और टाइपिंग की जो टेस्ट होंगे, उसके बाद इसका सिलेक्शन होगा। जैसे ही ये पोस्ट ये ख़त्म होगा, वैसे ही ENFORCEMENT OFFICER की वैकेंसी आपको दिखाई दे जाएंगी। अब आप सोचोगे कितनी वैकेंसी आएंगी, आ, करीब ये मान के चलो 500 के करीब वैकेंसी आएंगी, मतलब 480 से ज़्यादा वैकेंसी आएंगी और 500 तक वैकेंसी, मतलब 480 से ज़्यादा ज़्यादा वैकेंसी आपको अब की बार इसकी मिल जाएंगी। तो ये जैसे ही एग्ज़ाम आपका ख़त्म होगा जाके, अ, अभी जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा चांस है कि मान लो आप तैयारी कर रहे हो, पढ़ रहे हो, तो आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। अगर आपको देखो, अगर आप ईपीएफओ के ENFORCEMENT OFFICER की तैयारी कर रहे हो या ACCOUNT OFFICER की तैयारी कर रहे हो, अगर आपको बुक्स की ज़रूरत है तो आप मुझे बता सकते हो, मैं आपको बुक्स प्रोवाइड करा दूंगा। ये आप देख सकते हो, जैसे हम, हमारे पास नोट्स भी पड़े हैं उनके, ऑडिटिंग के नोट्स हैं, अकाउंटिंग के नोट्स हैं और इंडस्ट्रियल रिलेशन एंड लेबर के हैं, फिर उसका पार्ट टू है, फिर इसके बाद उसके सोल्ड पेपर हैं, ये ईपीएफओ का जो पेपर हुए थे ACCOUNT OFFICER के लिए, फिर इसके लिए प्रैक्टिस हाँ सेट हैं, फिर इसके बाद ये भी इनके प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं, ये इसकी एक बुक है ईपीएफओ की तैयारी के लिए, फिर इसके लिए हिंदी मीडियम में ये पेपर के साथ इसकी दृष्टि की एग्ज़ाम की बुक है, फिर इसके बाद प्रैक्टिस पेपर है, फिर इसके लिए ऑडिटिंग की बुक है। अगर आप तैयारी कर, करना, करना चाहते हो तो आप तैयारी अपनी शुरू कर सकते हो कि अगर ये नहीं है कि जैसे ही एग्ज़ाम का नोटिस नोटिफिकेशन आएगा उसके बाद तो सब बच्चे तैयारी करेंगे। तो अगर आपको कोई और कोई क्वेरी है इससे रिलेटेड तो आप, तो भी आप मेरे से पूछ सकते हो। अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो बेशक आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हो। इसकी वैकेंसी हंड्रेड परसेंट अभी मैं आपको लिख के दे, दे सकता हूँ कि ये वैकेंसी आप जैसे ही ये नोटिफिकेशन खत्म होगा उसके, उसके तुरंत बाद ये वैकेंसी आपको मिल जाएगी। और आ, अब ये इसमें इसमें क्या क्या रहेगा, देखो अब की बार आप अपना थोड़ा सा अपने हिसाब लगा के अपनी तैयारी कर सकते हो। ये जो पीए जो पीए की जो वैकेंसी निकली है इनका, इनकी तो क्या है आ, करेक्शन डेट के लिए जो, जो भी इसका टेंटेटिव सेकंड क्वार्टर में इसका है, मतलब जुलाई जून से पहले पहले इसका वो हो जाएगा, टेस्ट हो जाएगा। जून से पहले पहले टेस्ट हो जाएगा तो इसका मतलब ये हुआ कि जुलाई अगस्त में, मतलब जून में, जून में मान लो हम मान के चलते टेस्ट हो गया, जुलाई में इसके शॉर्ट एंड के आगे तो अगस्त तक इनका ये हो गया, अगस्त तक इनकी ज्वाइनिंग वाइनिंग का, उसके तुरंत बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और हो सकता है दिसंबर में एक, एक डेट खाली है यूपीएससी के पास, उस टाइम पे भी आपका दिसंबर में भी ये एग्ज़ाम आपका हो सकता है। अगर आप तैयारी कर रहे हो, अगर आप ग्रेजुएशन में हो या आपकी ग्रेजुएशन इस साल हो जाएगी तो आपके लिए अच्छा मौका है यहाँ पे तैयारी करने का ना, तो आप यहाँ पे अप्लाई करके अपनी तैयारी कर सकते हो। या फिर अगर आपकी कोई क्वेरी है, आप मुझसे कुछ जानना चाहते हैं, तो आ, अगर आपको इस एग्ज़ाम के बारे में, इसकी एग्ज़ाम की तैयारी के बारे में कुछ जानना है या फिर इस एग्ज़ाम से रिलेटेड बुक्स वगैरह चाहिए तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं। और, और भी वीडियो, बहुत सारे वीडियो में आपको मेरे चैनल पे इस एग्ज़ाम से रिलेटेड मिल जाएंगे, आप देख सकते हैं। और इस वीडियो में इतना ही। Thank.